नमस्कार दोस्तों, मैं शिवम कुशवाहा आपका स्वागत करता हूं pro guide CS channel में। तो हम लोग देख रहे हैं कंप्यूटर फंडामेंटल कोर्स। तो जो हमारा पिछला वीडियो लेक्चर था उसमें हम लोगों ने रैम क्या होती है, रोम क्या होती है, प्राइमरी सेकेंडरी मेमोरी क्या होती है, तो हम लोगों ने ये देख लिया था। और अगर आपको उसमें और बेसिक जानकारियाँ अगर समझ में आ गई हों और अगर आप एडवांस सीखना चाहते हैं उसके बारे में और कौन कौन सी रैम होती है, हार्ड डिस्क किस तरीके से हमें लेना चाहिए, जो एस एस डी होती है उसमें क्या फ़र्क होता है, तो हम उसके बारे में एक और वीडियो बना देंगे। आप उसमें कमेंट करके बताइएगा कि आपको चाहिए उस टाइप का वीडियो या नहीं चाहिए। तो अभी हम लोग देखने वाले हैं आज हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर। तो हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर जो आप जानते होंगे कि जो हमारे सिस्टम होते हैं उनमें हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर का कॉम्बिनेशन होता है, तब जाके कंप्यूटर बनता है। तो क्या होता है हार्डवेयर और क्या होता है सॉफ्टवेयर हम लोग देखने वाले हैं। फिर उसके बाद देखने वाले हैं सॉफ्टवेयर में भी दो तरीके होते हैं कि जो सिस्टम सॉफ्टवेयर होता है और एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर होता है, ये दोनों क्या होते हैं, इनका क्या यूज होने वाला है हमारे सिस्टम जो होता है उनमें किस तरीके से यूज होता है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले आता है हार्डवेयर। हार्डवेयर में देखिए यहाँ पे हम लोगों ने यहाँ पे लिखा है पहला, इट इज़ मैन्युफैक्चर्ड बाय, मतलब मैन्युफैक्चर्ड है ये, इसको बनाया जाता है। हार्डवेयर जो है ये क्या होता है, मैन्युफैक्चरिंग की जो कंपनियाँ होती हैं वो बनाती हैं उसको, पार्ट जोड़ जोड़ के ये हार्डवेयर बनाया जाता है। और ये क्या होता है, hardware can not perform any task without software. मतलब क्या है कि जो हमारा जो हार्डवेयर है वो क्या होता है, बिना सॉफ्टवेयर के काम नहीं कर सकता। जो मतलब अगर आपका जो हार्डवेयर है उसके अंदर, जैसे हमारा कंप्यूटर है उसके अंदर अगर आपने ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं डाला, कोई सॉफ्टवेयर नहीं डाला, तो वीडियो प्लेयर नहीं डाला, तो क्या होगा, आपका वीडियो प्लेयर चलेगा नहीं। साउंड नहीं डाला तो आपका साउंड कार्ड से कोई मतलब नहीं है, आप कितना भी हेडफोन लगा लीजिए। तो ये कैसे होता है, ये सॉफ्टवेयर से चलता है। हार्डवेयर जो होता है वो सॉफ्टवेयर से चलता है। और ये क्या होता है, फिजिकल होता है, फिजिकल इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस होता है। मतलब हम तो क्या कर सकते हैं, हार्डवेयर को छू सकते हैं। जो आपका मॉनिटर है, कंप्यूटर है, आप क्या कर सकते हैं, उसको छू सकते हैं। तो ये क्या होता है, ये देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है टच हार्ड हार्डवेयर ये तो हम लोग इसको क्या कर सकते हैं, छू के महसूस कर सकते हैं, ठीक। और जैसे यहाँ पे इनपुट, आउटपुट, स्टोरेज और इंटरनल जो कंपोनेंट होते हैं ये सब क्या होते हैं, ये कंप्यूटर के हार्डवेयर होते हैं। जो हम लोग कीबोर्ड यूज करते हैं, माउस यूज करते हैं, स्टोरेज के लिए हार्ड डिस्क यूज करते हैं, ये सब क्या है, हार्डवेयर है, ठीक। फिर क्या होते हैं, ये ये जो हार्डवेयर होता है, यहाँ पे थोड़ा सा और लिखा हुआ है कि जो हार्डवेयर हमारा होता है वो क्या होता है, वायरस से कोई इफेक्ट नहीं पड़ता। अगर आपका कंप्यूटर में कोई वायरस आ जाएगा तो क्या होगा, उससे हार्डवेयर ख़राब नहीं होगा, उससे आपका सॉफ्टवेयर ख़राब होता है। तो हार्डवेयर जो होता है वो ख़राब नहीं होता है। ये अगर डैमेज होता है तो इसको हम लोग रिप्लेस कर सकते हैं। इसको रिप्लेस कर सकते हैं, इसका मतलब ये है कि आप नया लगाना पड़ेगा इसके लिए। अगर कुछ खराबी होती है तो आपको न्यू वन लगाना पड़ेगा, ठीक। तो यहाँ पे कुछ एग्जांपल भी दिए हैं, कीबोर्ड, माउस, हार्ड डिस्क और ये जो भी है, तो आप पढ़ के एक बार देख लीजिएगा। तो हार्डवेयर समझ में आया कि ये मैन्युफैक्चर इसको बनाया जाता है, इसको ये इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस होते हैं, इनको हम लोग टच करके छू सकते हैं। ये इसमें कुछ इनपुट आउटपुट डिवाइस होते हैं, उनको भी हम लोग चेक कर सकते हैं, देख सकते हैं। अगर उसमें कोई प्रॉब्लम आती है तो हम लोग उसको रिप्लेस कर सकते हैं और नया लगा सकते हैं उसमें। और ये वायरस इसमें कोई इफेक्ट नहीं पड़ता है, ठीक। फिर आता है सॉफ्टवेयर। सॉफ्टवेयर जो है तो आप सुने होंगे, तो सॉफ्टवेयर क्या होता है कि ये कहने का मतलब है ये कुछ काम होता है, इंस्ट्रक्शन होती हैं, लिखी हुई होती है, कुछ काम लिखा होता है, वो वही करते हैं। जैसे वीएलसी प्लेयर क्या है, उसका एक सॉफ्टवेयर है, ठीक। तो वीएलसी प्लेयर में क्या होता है, हम लोगों ने कुछ प्रोग्रामिंग करा है, कुछ कोडिंग करा है, उससे क्या होता है कि जो सॉफ्टवेयर है उसका काम क्या होता है कि जैसे मैंने वीडियो प्लेयर का वीएलसी का एग्जांपल लिया, तो वीएलसी में क्या होता है, केवल वीडियो प्लेयर हो सकता है, बाकी उसमें और हम लोग थोड़ा बहुत चेंजेस कर सकते हैं, बाकी उसमें वीडियो ही प्लेयर हो सकता है। तो क्या होता है, कंप्यूटर में कुछ होती है, एक इंस्ट्रक्शन लिखी होती है, ठीक। तो इंस्ट्रक्शन लिखी होती है, उस इंस्ट्रक्शन को वो एग्जीक्यूट करता है या क्या कर सकता है, वही काम कर सकता है। जैसे अभी मैं यहाँ पे पढ़ा रहा हूँ, जो यहाँ ये मैं काम कर रहा हूँ, ये किससे कर रहा हूँ, ये मैं कर रहा हूँ माइक्रोसॉफ्ट पावर पॉइंट से, ठीक। तो जो पावर पॉइंट है उसके द्वारा हम लोग ये कर रहे हैं। तो इसमें क्या काम ये है, इसमें हम लोग वीडियो प्लेयर जैसे यूज नहीं करते, इसमें हम केवल प्रेजेंटेशन दिखाने और प्रेजेंटेशन में काम करना जानते हैं। तो इसका काम यही है। Word यूज़ करते हैं तो Word में क्या होता है, हम लोग टाइपिंग करते हैं, लिखते हैं, उसमें हम लोग वीडियो प्लेयर जैसे इसको वीडियो प्ले हो जाएगा, पर हम लोग उसको वीडियो प्लेयर की तरह यूज नहीं करते। तो हर एक काम के लिए जो सॉफ्टवेयर होता है उसमें एक इंस्ट्रक्शन लिखा होता है, कुछ काम लिखा होता है कि उसका काम ये है, ये जो वीएलसी प्लेयर काम है ये है, तो सब चीज़ वो उसके हिसाब से वो ऑटोमेटिक काम करता है। तो ये क्या होता है, सॉफ्टवेयर होता है, ये इसमें कुछ इंस्ट्रक्शन लिखी होती हैं, वही काम करता है। और ये डेवलप्ड बाय क्या होता है, ये क्या होता है, डेवलप किया जाता है, वो क्या होता है, मैन्युफैक्चरिंग की जाती है। देखिए यहाँ पे हमने लिखा था कि ये क्या होता है, यहाँ पे मैन्युफैक्चरड किया जाता है, मतलब बनाया जाता है। और ये क्या होता है, डेवलप किया जाता है, कोडिंग की जाती है, और ये इंजीनियर द्वारा, मतलब इंजीनियर द्वारा सॉफ्टवेयर बनाया जाता है, ठीक। और सॉफ्टवेयर जो है ये क्या होता है, हार्डवेयर के बिना काम नहीं कर सकते। जैसे ये जो हार्डवेयर है वो क्या है, जो सॉफ्टवेयर है उसके बिना काम नहीं कर सकता, ऐसे ही जो सॉफ्टवेयर है वो क्या है, हार्डवेयर के बिना काम नहीं कर सकता। अगर कंप्यूटर ही नहीं होगा तो आप उसके अंदर सॉफ्टवेयर कैसे डालेंगे, आप वीडियो प्लेयर कैसे चलाएंगे। तो ये क्या होता है, ये विदाउट हार्डवेयर काम नहीं करता है, ठीक। और एक चीज़ और यहाँ पे देखिए, यहाँ पे लिखा हुआ है कि जो इसको हम टच नहीं कर सकते हैं, जो हमारा सॉफ्टवेयर है उसको हम लोग टच नहीं कर सकते, वीएलसी प्लेयर को हम लोग टच नहीं कर सकते, मतलब निकाल के हम लोग देख ले कि अच्छा ये वीएलसी प्लेयर है, इसका इस तरीके से डिज़ाइन है, तो ये हम लोग नहीं कर सकते हैं। अगर हमारा जो सॉफ्ट हार्डवेयर था तो उसको हम लोग क्या कर सकते थे, उसको हम लोग निकाल के और दोबारा यूज कर सकते थे। हाँ, मतलब निकाल के हम लोग चेक कर सकते थे, अच्छा ये भी है, वो है हमारा माउस है, ये हमारा कीबोर्ड है, इस कीबोर्ड का ये एट नंबर कोड है। पर अगर हमने यहाँ पे लिख दिया नाइन थाउजेंड, तो अब नाइन थाउजेंड हम लोग निकाल के छू नहीं सकते, क्योंकि नाइन थाउजेंड कहाँ है, वो सॉफ्टवेयर में है। तो सॉफ्टवेयर को हम लोग क्या कर सकते हैं, टच नहीं कर सकते हैं, ठीक। और इसके बाद आता है इफेक्टेड बाय कंप्यूटर वायरस, मतलब यही जो हमने बताया कि जो सॉफ्टवेयर होता है वो क्या होता है कि वायरस से इफेक्ट होता है, हार्डवेयर नहीं हो सकता है। तो यही है, यहाँ पे भी लिखा हुआ है कि जो सॉफ्टवेयर है आपको अगर कोई वायरस आता है वो आता है सॉफ्टवेयर की वजह से। जो हमारा विंडोज़ में अगर कर, विंडोज़ करप्ट हो जाता है और बाकी चीज़ें कैसे होती है, वो सॉफ्टवेयर की वजह से ही होता है, ठीक। तो ये क्या होता है, जो सॉफ्टवेयर है उसको डैमेज होता है तो उसको हम लोग क्या कर सकते हैं, बैकअप ले सकते हैं और उसको रीइंस्टॉल कर सकते हैं। जो हमारा जो कहने का मतलब था कि हार्डवेयर है उसको हम लोग क्या कर सकते थे, रिप्लेस करते थे नए से। यहाँ पे लिखा हुआ है अगर हार्डवेयर डैमेज हो जाता है, ख़राब हो जाता है, तो हम लोग क्या करते थे, नया लेते थे।
ठीक। और अगर हमारा जो सॉफ्टवेयर है अगर उसमें कोई प्रॉब्लम आती है, ख़राब होता है, तो हम लोग क्या कर सकते हैं, उसको बैकअप ले सकते हैं, उसको डुप्लीकेट बना के हम लोग रख सकते हैं। जब भी हमें ज़रूरत हो तो हम लोग वापस लगा के इंस्टॉल कर सकते हैं। तो यहाँ पे वही लिखा है कि री इंस्टॉल कर सकते हैं और उसका बैकअप या फिर हम लोग कॉपी करके रख सकते हैं, जब भी हमें ज़रूरत हो तो हम लोग यूज़ कर सकते हैं। और हार्डवेयर भी हमें नया खरीदना पड़ता था। यहाँ पे एग्जाम्पल भी दिए हुए हैं, M S Word, Excel, PowerPoint, Photoshop, MySQL, ये सब क्या है, ये पूरे सॉफ्टवेयर हैं। ठीक, आगे बढ़ते हैं। तो सॉफ्टवेयर के दो वैरायटी होती है। पहला होता है System Software, सॉफ्टवेयर जो होता है इसका होता है System Software, और दूसरा होता है एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर। तो चलिए थोड़ा-थोड़ा हम लोग इसके बारे में भी देख लेते हैं। तो जो System Software होता है वो क्या होता है, इंटरफेस, ये क्या कराता है, इंटरफेस कराता है, मतलब सिस्टम को क्या कराता है, एप्लीकेशन और सॉफ्टवेयर के बीच में काम कराने काम करता है। जैसे क्या होता है, विंडोज़ टेन हो गया, विंडोज़ एट हो गया, वो क्या करता है, विंडोज़ जो होता है उसमें हम लोग एक सॉफ्टवेयर डालते हैं, तो वो क्या होता है, एक एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर होता है। ठीक, जो हम लोग वी एल सी प्लेयर या फिर कहने का मतलब है कुछ भी ऐप डालते हैं, फोटो एडिटर या बाकी चीज़ें, तो क्या होता है, वो कहाँ जाता है, वो एक एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर है। जो System Software होता है वो क्या कराता है, इन दोनों को काम कराता है, एक दोनों के बीच में जोड़ने का काम करता है। ठीक, और ये क्या होता है, develop by high low level language, ये असेंबली लैंग्वेज और पता नहीं कौन कौन सी बेसिक बेसिक लैंग्वेज होती है, तो इसके द्वारा इसको क्या करा जाता है, कोडिंग की जाती है। जो System Software बनते हैं, जैसे आपका साउंड वो हो गया, क्या बोलते हैं, कहने का मतलब ड्राइवर होते हैं, आपने सुना होगा, जो अपने कंप्यूटर होता है उसमें ड्राइवर डले होते हैं, साउंड का ड्राइवर होता है, डिस्प्ले ड्राइवर होता है, और बहुत सारे ऐसे ड्राइवर्स होते हैं, वो क्या होते हैं, जो System Software होते हैं। और जो एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर होते हैं वो क्या होते हैं, जो आप डेली यूज करने वाले वी एल सी, जैसे बार बार यही एग्जांपल आ रहा है, तो आप समझ जाइए कि जो वी एल सी हो गया, फोटो एडिटर हो गया, और ऐसे ऐसे बहुत सारे जो ऐप हैं वो क्या हैं, एप्लीकेशन है। तो ये क्या होता है, हाई लेवल, ये लो लेवल लैंग्वेज में यूज होता है, और ये जो होता है ये हाई लेवल लैंग्वेज जैसे जावा, सी प्लस प्लस और इसमें यूज होता है। ठीक, और System Software क्या होते हैं, ऑपरेटिंग कंप्यूटर हार्डवेयर। ये जो System Software क्या करते हैं, ये हार्डवेयर और जो सॉफ्टवेयर है उसके द्वारा क्या करते हैं, हार्डवेयर को एक्सेस कराते हैं। ऑपरेटिंग कंप्यूटर हार्डवेयर, कैसे ये हार्डवेयर ऑपरेट करते हैं, जैसे मैंने बताया कि जो साउंड कार्ड होता है, जो साउंड कार्ड होता है, एग्जांपल के लिए एक साउंड कार्ड है जो आप जिस पे हेडफोन लगाते हैं, तो हार्डवेयर क्या करता है, जो System Software है उसमें क्या होता है कि हमने क्या करा, एक ड्राइवर डाला, साउंड ड्राइवर। ठीक, तो साउंड ड्राइवर हमने डाला। अब साउंड ड्राइवर क्या करेगा, जब हम लोग वी एल सी प्लेयर में कोई गाना बजाएंगे तो क्या करेगा, वो जो हमारा स्पीकर है, जो लाउड स्पीकर है, उसमें क्या करेगा, वो साउंड देगा। कैसे देगा, एक, एक स्टेप बाय स्टेप वापस समझ लेते हैं कि जो System Software है वो क्या हो गया, एक ड्राइवर हो गया। ठीक, तो ड्राइवर क्या करता है, वो हार्डवेयर को, मतलब जो ऑपरेटिंग सिस्टम है उसके द्वारा क्या करता है, हार्डवेयर को एक्सेस कराता है। तो हमने क्या करा, एक ड्राइवर डाला, साउंड ड्राइवर। साउंड ड्राइवर से क्या हुआ कि हम लोग अगली बार जब वी एल सी प्लेयर डालेंगे तो वी एल सी प्लेयर को क्या चाहिए, एक ड्राइवर चाहिए जिसमें साउंड बजे।
ठीक, तो उसको कहाँ से मिला, यहाँ से एक ड्राइवर मिल गया। तो अब वो क्या करेगा, यहाँ से जो वी एल सी प्लेयर है वो क्या करेगा, एक साउंड देगा इसको, फिर ये ड्राइवर जो है स्पीकर में आवाज़ निकालेगा, हमारा जो हेडफोन है उसमें क्या करेगा, आवाज़ निकालेगा। समझ में आया होगा। तो सिस्टम सॉफ्टवेयर क्या होता है, कोई ड्राइवर हो गया, वो क्या होता है, सिस्टम सॉफ्टवेयर होता है। और जैसे आपका ऑपरेटिंग सिस्टम हो गया, विंडोज़ टेन हो गया, और बाकी चीज़ें क्या हैं वो सिस्टम सॉफ्टवेयर हैं। ठीक, और आगे बढ़ते हैं। ये क्या करता है, it provide platform for run application. ठीक, ये जैसे हमने बताया ऑपरेटिंग सिस्टम होता है, तो ऑपरेटिंग सिस्टम क्या करता है, आपको ऐप इंस्टॉल करने का काम देता है, मतलब बेनिफिट देता है। आप क्या कर सकते हैं, कोई भी ऐप डाउनलोड कर सकते हैं और इसको इंस्टॉल कर सकते हैं। तो सिस्टम सॉफ्टवेयर अगर नहीं है तो आप उसको इंस्टॉल नहीं कर सकते हैं, क्योंकि आपका जो ऑपरेटिंग सिस्टम ही नहीं है उसमें। अब वो ब्लैक ब्लैक स्क्रीन में आ रहा है, ब्लैक और वाइट कलर से लिखा हुआ है, तो आप उसको इंस्टॉल कैसे करेंगे। तो इसके लिए क्या होता है कि सिस्टम सॉफ्टवेयर जैसे ऑपरेटिंग सिस्टम हम लोग डाल देते हैं ताकि हम लोग एक्स्ट्रा जो सॉफ्टवेयर है या ऐप है हम लोग इंस्टॉल कर सकें। समझ में आ रहा होगा, अगर नहीं आए तो आप बताइएगा, तो हम लोग आपको एक बार और वीडियो बना के या जो भी हो सके तो हम लोग समझाने की पूरी कोशिश करेंगे। ठीक, तो आगे बढ़ते हैं। तो सिस्टम सॉफ्टवेयर समझ में आया होगा। यहाँ पे कुछ एग्जांपल लिए हैं सिस्टम सॉफ्टवेयर के, कंपाइलर हो गया, असेंबलर हो गया, डिबगर हो गया, ड्राइवर हो गया। तो ये सब क्या है, सिस्टम सॉफ्टवेयर हैं। इनके बिना हमारा जो काम है वो नहीं चलेगा। अगर सिस्टम ड्राइवर नहीं डले हुए हैं तो हम लोग इसको यूज नहीं कर सकते हैं। जो भी सॉफ्टवेयर है, एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर है, उसको हम लोग यूज नहीं कर सकते। बिना सिस्टम सॉफ्टवेयर के एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर बेकार होते हैं, कुछ काम नहीं कर सकते उससे। ठीक, फिर आता है एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर। तो इस सिस्टम जो एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर होता है ये भी सेम टू सेम जो सिस्टम सॉफ्टवेयर होता है उसके जैसा ही होता है, पर ये क्या होता है, ये सिस्टम सॉफ्टवेयर के अंदर चलता है एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर। आप V L C, M X player और बाकी सारी चीज़ें आप यूज़ करते होंगे, तो वो सब कहाँ चलता है, ये एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर है वो कहाँ चलता है, सिस्टम सॉफ्टवेयर में। समझ में आ रहा होगा। आगे बढ़ते हैं। फिर ये लैंग्वेज जो होती है हाई लेवल लैंग्वेज में यूज़ होती है, जावा और पता नहीं जो पाइथन हो गई, ऐसी ऐसी लैंग्वेजों में इनकी कोडिंग की जाती है। तो ये क्या होता है, फिर आगे आता है application software can not run independently, sorry. ठीक, तो ये आपने कहीं भी ले जाके आप डाल सकते हैं, पर आप क्या कर सकते हैं बिना सॉफ्टवेयर, हाँ जैसे मैंने बताया कि बिना सिस्टम सॉफ्टवेयर के चलता नहीं है, तो इस तरीके से यहाँ पे भी लिखा हुआ है कि ये आप कहीं भी ले जाके ऐसे नहीं डाल सकते हैं, उसके लिए आपको एक सॉफ्टवेयर चाहिए। जैसे विंडोज़ टेन का है, विंडोज़ टेन मतलब विंडोज़ का हमें चाहिए, तो विंडोज़ का एप्लीकेशन आप क्या कर सकते हैं, विंडोज़ वाले सिस्टम सॉफ्टवेयर जहाँ डला होगा वहीं ले जा सकते हैं। अगर आप उसको मैक में या लिनक्स वाले सॉफ्टवेयर आप यूज़ कर रहे हैं, कहने का मतलब सिस्टम सॉफ्टवेयर, तो आप उसमें नहीं डाल सकते हैं ये एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर, क्योंकि ये बनाया गया है विंडोज़ के लिए और आप यूज़ कर रहे हैं लिनक्स या फिर उबंटू जैसे ऑपरेटिंग सिस्टम में। ठीक, और यहाँ पे ये लिखा है स्पेसिफिक टास्क, देखिए यहाँ पे। तो परफॉर्म क्या करता है, स्पेसिफिक टास्क, मतलब क्या करता है कि एक ही काम करता है जिस काम के लिए हमने बनाया। जैसे मैंने बीच में बताया था वीएलसी प्लेयर क्या करता है, वीएलसी प्लेयर जो है तो केवल वीडियो प्लेयर काम करता है या फिर ऑडियो प्लेयर का, तो प्लेयर का है तो इसलिए प्लेयर का काम करता है। ऑफिस Word Excel PowerPoint क्या है, वो ऑफिस का काम करते हैं क्योंकि वो उसका ऑफिस के लिए बनाया गया है। तो ये क्या कर सकते हैं, ये एक स्पेसिफिक टास्क परफॉर्म करते हैं, ठीक। और ये क्या होते हैं, जितनी ज़रूरत होती है उतनी इंस्टॉल करते हैं हम लोग। ये देखिए, तो जो एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर है जिसे आपको वीडियो प्लेयर की ज़रूरत है तो ही आप इंस्टॉल करो, ज़रूरत नहीं है तो आप अनइंस्टॉल कर दो तो भी कोई दिक्कत नहीं है। पर अगर आपने क्या करा है कि डिस्प्ले का डिस्प्ले ड्राइवर डाला हुआ है, तो डिस्प्ले ड्राइवर आपने डाला, अब अगर वो आपने अनइंस्टॉल कर दिया तो आपको डिस्प्ले में कुछ आएगा नहीं, कुछ दिखेगा नहीं। टच के टच वाला ड्राइवर डाला, अगर आप लैपटॉप चलाते हैं तो वहाँ पे टच स्क्रीन होता है, तो बीच में आप देखे होंगे जहाँ से आपका माउस चलता है तो वहाँ पे टच पैड लगा होता है। अगर आपने टच पैड वाला ड्राइवर अगर हटा दिया तो क्या होगा, आपका जो आ, कहने का मतलब है जो आपका वो है टच पैड है वो बंद हो जाएगा, अब उसके बिना आप काम नहीं कर सकते हैं। तो ये क्या है, अगर आपने एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर आपने वीडियो प्लेयर नहीं डाला या फिर ऑफिस Word एक्सेल नहीं डाला तो भी आप अब काम जो है बाकी चीज़ें आप आराम से कर सकते हैं। पर जो आप सिस्टम सॉफ्टवेयर नहीं डाले हैं तो आप किसी के मतलब बहुत सारे काम आप नहीं कर सकते हैं, आपके बहुत सारे काम रुक जाएंगे। तो कीबोर्ड यूज़ करते हैं उसका भी एक ड्राइवर होता है, डिस्प्ले यूज़ करते हैं उसका भी एक ड्राइवर होता है, टच पैड और बहुत सारी चीज़ें होती है, हर एक चीज़ के एक ड्राइवर होता है जिसकी वजह से हम लोग क्या कर सकते हैं उसको यूज़ कर सकते हैं। कीबोर्ड, माउस, टच पैड ये सब हम लोग यूज़ कर सकते हैं। पर अगर एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर कैसे होते हैं, जैसे वीडियो प्लेयर मैंने बताया ऑफिस वर्क के लिए होते हैं या फिर गेमिंग के लिए होते हैं, तो ये अगर आप नहीं होता तो भी आप क्या कर सकते हैं, कंप्यूटर से आप काम कर सकते हैं, कुछ ब्राउजिंग कर सकते हैं, देख सकते हैं, ठीक। तो ये हो गया एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर। और यहाँ पे ये जैसे ब्राउज़र हो गया, मल्टीमीडिया प्लेयर हो गया, ये सब क्या है, ये एप्लीकेशन मतलब एग्जांपल है एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर के। तो समझ में आया होगा, अगर समझ में नहीं आया तो आप हमें कमेंट करके या फिर हमारे WhatsApp नंबर पे भी पूछ सकते हैं, ठीक। आगे बढ़ते हैं, तो आगे बस इतना ही था, हमने बता देता हूँ मैंने क्या क्या बताया। सॉफ्टवेयर मैंने बताया, जैसे यहाँ पे शुरुआत में हार्डवेयर बताया, हार्डवेयर क्या होता है, हार्डवेयर हम लोग छू सकते हैं और बाकी सारी चीज़ें जो हैं वो हार्डवेयर होती हैं। सॉफ्टवेयर क्या होता है, सॉफ्टवेयर होता है जो किसी भी इंस्ट्रक्शन या फिर हम लोग क्या कर सकते हैं प्रोग्रामिंग द्वारा बनाया जाता है, वो सॉफ्टवेयर होता है। इसको हम लोग डेवलप करते हैं, इसको हम लोग क्या कर सकते हैं मैन्युफैक्चरर या कंपनी से बनवाते हैं। फिर आता है जो सॉफ्टवेयर होता है वो दो तरीके से होता है, एक सिस्टम सॉफ्टवेयर होता है और एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर होता है, ये दोनों हम लोगों ने देखा। फिर सिस्टम सॉफ्टवेयर क्या होते हैं, जो सबसे ज़्यादा रिक्वायरमेंट होती है, इसके बिना हम लोग काम नहीं कर सकते हैं। और ये क्या कराता है, एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर को एक प्लेटफॉर्म या कहें तो जगह देता है ताकि वो एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर रन कर सके, ठीक। वीडियो प्लेयर हम लोग यूज करते हैं तो वीडियो प्लेयर क्या करता है, एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर जो हमारा सिस्टम सॉफ्टवेयर है, सिस्टम सॉफ्टवेयर से क्या यूज़ करता है, डिस्प्ले यूज़ कराता है और साउंड यूज़ कराता है, ताकि हम लोगों ने जो वीडियो चलाया उसका ऑडियो आ सके, साउंड आ सके और वीडियो का जो आवाज़ है वो आ सके।
वीडियो का जो पिक्चर है वो आ सके, ठीक है। तो अभी के लिए बस इतना ही। वीडियो पसंद आए तो लाइक Share Subscribe ज़रूर करें, और क्वेश्चन हो तो ये हमारा नंबर है, इसमें आप Telegram, WhatsApp, सिग्नल और बाकी जो भी है आप यूज करके हमें क्वेश्चन पूछ सकते हैं, ठीक है। धन्यवाद। और, और एक चीज़ और एक चीज़ बताना चाहेंगे आप, जैसे अगर आप ये जो हम प्रेजेंटेशन दिखा रहे हैं आपको, या एक चीज़ और बोलना चाहूँगा, जो आप यहाँ पे देख रहे हैं, यहाँ पे हमने प्रेजेंटेशन अभी दिखाया है, तो आप प्रेजेंटेशन जो है आप यहाँ से हमारा लिंक जो है नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया है स्लाइड Share का, तो आप क्या कर सकते हैं उस लिंक पे क्लिक करके और जो ये प्रेजेंटेशन है आप देख सकते हैं और पढ़ सकते हैं जो भी इसके अंदर लिखा हुआ था, ये सारा जो मैंने लिखा है यहाँ पे, तो ये आप क्या कर सकते हैं, ये आप देख सकते हैं, ठीक। तो नीचे लिंक दी हुई है स्लाइड Share करके, तो आप वहाँ पे क्लिक करके और देख सकते हैं कि जो यहाँ पे लिखा है वो कैसे लिखा है और सारा आप पढ़ सकते हैं, ठीक है। धन्यवाद।